हेलो एंड गुड यूरिंग मैं शलेश आप सुभी का आप सुभी के चाहशन प्रस्टेशर पर एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप लोग पढ़े स्टैटिक जीके और आज की शिशन में लोग कवर करेंगे संधों सव्यता की प्रमुक अस्थर से जुड़ी कुछ साथं पूर्पूर तक जैसा कि आप लोगों को पता है कि सिंधु सव्यता एक ब्रहत प्रस्टेश थी ठीक है लेकिन उस व्यता में कुछ ऐसा अगर कोई सभ्यता है कोई कल्चर है तो ऐसा तो है लेकि एक ही अस्थान पर दूर दूर तक फैली रहती उसके कुछ भाग लिखने के लिए वर्ष वाला कॉलंब बनाएंगे काल्मिक हस्त्त Researchers के, भागbai वह भाग में, जिसे मोहन दाड़व हो गया ठीक है काली बंगा हो गया उनके बारे मी बहुत सारी चिजों के हम लोग cover करेंगे वर्ष, उत्खननकर्ता, प्रमुकस्था, नदी, इस्थिती, किछ वर्ष इसकी खुदाई हुई थी, ये सब टॉपिक पर हम लोग चर्चा करेंगे, तो सभी लोग एक बार जूड़ जाएंगे, इक लाश को शेयर करेंगे, और जो इस चाहिप चले ठीक है, सबको एक लाश से cover करते चलेंगे हम लोग, अगर बात करें हम लोग वर्ष 1921, ठीक है, वर्ष 1921, वर्ष 1921 में किस क्या उत्खनन, किस चीज की खुदाई हुई थी, और उसके खुदाई करता कौन थे, यानि उत्खनन करता कौन थे, दया राम साहिनी, ठीक ह हडपा की बात करें हडपा, ठीक है, हडपा अस्थर की खुदाई, वर्ष 1921 में दयाराम साहिनी के नित्रित में हुआ ठीक है, और ये जो सभिता हडपा सभिता है, ये किस नदी के किनारे है, रावी नदी के, ठीक है, रावी नदी के, रावी नदी के, ठीक है, रवी नद कर दो तो इस प्रकार की इधर ठीक है तो रावी नदी के यह yum सभेटा बसा पाकिस्तान का कोई जिला है मॉन्ट गुमरी जिला है उसमें है ठीक है अब लोग मोटा मोटी लिखते चलेंगे हम लोग ठीक है वर्ष 1921 में क्या हो गया दयाराम साहिनी ने हनपस सविता की खुदाई किया था करवाया था ठीक है वसे यह भी उसी में लगे रहेंगे खुद ज़ुदते होंगे ठीक है निस्तो एक साल बाद ऐक साल बाद ठीक है 1922 में आये थे राखल दास बनर जी इन्होंने क्या किया था मोहन जोदुदुदुदिटρού unity मोहन जुदुदुदुद्ँदुदुदू हाँ एक फिल्म है मोहन जोदड़ो रितिक रोशन का है तो आप लोग देखने जाएंगे उसको या फिर देख सकते हैं यह तो बहुत पुराना फिल्म है दो तीन सार पहले का तो उसको देखेंगे तो उसमें आपको मोहन जोदड़ो से जोड़ी हुई बातों का अध्यान मिल पहले तो आप लोग जोड़ो की खुदाई कोन करवाया था तो राखल दास बनर जी वर्स 1922 में ठीक है यह किसका सिंदू यहां यह जो मोहन जोड़ों है किस नदी किनारे है तो यह सिंदु नदी ठीक है सिंदु नदी भी कहा बैती है पाकिस्तान में ही बैती है और इस सि सिंदु के बाये तर यह नदी है सिंदु नदी के बाये तर पे यह बसा हुआ था हरपा कहा बसा था राभी नदी के बाये तर पे बसा ठीक है और यह भी सिंदप्रांथ में ठीक है यह सिंदप्रांथ में है यह पाकिस्तान में ही ठीक है पाकिस्तान पाकिस्तान का सिंदप इसके बाद अगर हम बात करें ऐसे लिखते चलेंगे वर्ष 1931 का तो वर्ष 1931 में क्या हुआ था यह जो गोपाल दास मजुमदार है ठीक है मजुमदार ऐसे गोपाल दास मजुमदार ठीक है गोपाल दास मजुमदार 1931 में कि इसका चन हुदुरो की खुदाई करवाई थी ठीक है हाँ अगर बात करें मुहन जोड़ो का तो मुहन जोड़ो यह ने मृतकों टीला यहाँ पर कई अस्थियां दवी हुई मिली थी ठीक है हां चन हुदुरो यह भी जो है सिंदु नदी के किनारे पर ही मिला है ठीक है कमें सब प्रदेश से रहा हुभ पाकिस्ता प्रडेश कि यहां पर जो सिस्टम है जो रो है वो थोड़ा पतला बतला है ना अगर बात करें वर्स 1903 में यह जो है यह बीवी लाल ठीक है और वी के थापर बीवी लाल ठीक है बीवी लाल और ठीक है वी के थापर और बीवी लाल ठीक है इन्होंने खुदाई करवाय था काली बंगा का काली बंगा ठीक है काली बंगा का तो यह काली बंगा की खुदाई करवाय थी इन्होंने और यह जो है काली बंगा घंगर नदी के किनारे था ठीक है घंगर नदी है घंगर गुजात में बहती है घंगर ठीक है घंगर यह घंगर लिखा हुआ है घंगर नदी के किनारे था तो इसके खुदाइक कॉर्ण था भीके ल यह लाल आज फे पर वीडिल फिक fils फ zijnध़ प्रेजिक नेकिशे, तो इसकी खुदाई को गया था बीके लाल बीबी लाल और विके थापर ठीक है वर्ष 1903 में वर्ष 1921 की बास करें तो दयाराम साहिनी हडपा सव्यता की खुदाई करवाय थे जो की रावी नदी के बाय तर्पे इस्तित्माना गया है पाकिस्तान जिले में है वर्टमाल में वर्ष 1922 में राखाल दास बनरजी मुहन जुद्रो की खुदाई करवाय जो की सिंद्ध सव्यता के बाय चोर पर था और यह भी वर्टमाले पाकिस्तान में है हां अब यह जो है इसका धराशाही भाग यानि खंडित भागी मिलता ऐसा है नहीं कि अभी भी बाना हुआ है उसको साफ सूथ करके और क्या किया गया है प्रेटक अस्थर बना दिया गया है प्रेटक आते हैं देखने के लिए वर्ष 1931 की बात करें तो गोपाल दास मजुमदार चल्भुद्रों की खुदाई करवाय थे सिंदू के दाए नदी के दाय तक परिस्तित है और यह भी वर पाफिस्थान था यह आफिस्थान था ऐसा कुछ नहीं सब एक मिलकर अबार में सब इदार तूटना फूटने वाली किरिया हुई कि यह देश विभाजन और फलान विभाजन धंकान विभाजन ठीक है कोई बात नहीं ठीक है ऐस चीज़ों का यह चीज़े आप लोग ध्य इस दिख रहा है ना सब दिख रहा है ना अगर वर्ष 1903 का तो गया एक और था वर्ष 1903 में एक और खुदाई हुई थी फजल अहमद ने करवाया था ठीक है फजल अहमद ठीक है फजल अहमद फजल अहमद ने करवाया था उसके उत्खन करता कौन थे यह किस किस अस्थल की खुदवाई करवाया थी तो कोट पैसे है कोट दीजी ठीक है कोट दीजी जो अस्थल था उसकी खुदवाई खुदाई वर्ष 1903 में फजल अहमद सहब ने करवाया था और यह सिंदु के बा अब सिंधु आ गया तो समझ दीजिए कि यह पाकिस्तान में ठीक है सिंधु के बाय चोर पर बाय चोर पर सिंधु मोहन जुदाड़ों भी था अब सिंधु ने थोड़ी से छोटी है नहीं बहुत बड़ी है ऐसे तो यहां पर कुछ सब विता कुछ थोड़ी दूर जाके बस किस्तान अगर बात करें वर्ष उने 3 पर द्वनी सटें से वर्फ उने 324 फृओं aussi tempo की 2 ौ। वर्स 1903-1954 में रंगनात राव ने खुदाई करवाई थी यह मादर एक अस्थल है तो यह जो नदी है मादर नदी नाम भी उसका है अधिव बहुत अजीब नाम है फिर भी मादर ठीक है और यह जो है वर्तमार में गुजरात की कठयावाड में नोट करेंगे इसको एक और देखेंगे फिर उसके बार खिर आगे बढ़िए भाष सही वर्स 1903-1956 तो ठीक है एनी तीन साल तक खुदाई हुई थी और इसकी खुदाई कौन करवाय था यग्यदत्त सर्मात यज़ प्रमुख सभिता थी यह रंग पूर ऐसा कुछ था यह रंग पूर था यह मादर जो था वो रंग पूर की जो प्रमुख अस्था लग तो वर्स निस सु तिर्पाइश वर्स निस साच चपन के अगर बात करें तो रोप इसकी खुदाई कौन करवाय था रंग नाथ अब तो यह नाम था यह रहा रहा है यह यज़ड शर्मा यह यज़ब शर्मथे गया नहीं आपपन थी जह रहा था अब शर्के रूपण अस्थान है कि धुजराथ मे रोपन को रोपन अस्थान तो गुजरात में गुजरात में नहीं पंजाब में, पंजाब में, बिल्कुल, बंजाब में है, तो यह सतलज नदी कि ना है, kis लिए? पंजाब में थीखें, पंजाब में इसका इस्थिती रूपण काूं, और गिदर्ट शर्म, नोट कर लेजिए फिर आगे बढ़ें, यह वर्टवान में यह जो रोपड है रोपड कोई जिला भी पंजाब का कहा जाता ठीक है चले ठीक है आगे बढ़ते हैं नोट कर लिजिए आफ्टर स्क्रीन सौर्ट फिर आगे बढ़ेंगे ठीक है अब लोग उसके नीचे ही लिखते जाएंगे ठीक है हमारा इंस्क्रीन छोटा होनी की वज़र से हम मुझे मिटाना पड़ा ठीक है ठीक है ऐसे बना लेंगे फिर से फिर आगे बढ़ेंगे ठीक है बच्चों फिर उन्नी सो पच्पन और उन्नी सो पच्पन ठीक है ठीक है रंग नाथ रंगनाथ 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 रंगना शेयर करेंगे और याइब मेर्तमान मेर्तुन भोगवा ओजर्मान और जो है और बॉब होगवा मेल अर्वेश्टान इनले यह पर जो भाल जो दो मेलें आप लो stre led जो एक जंब मेल oike अको दोरान भॉखवाने करेंगे पर इस नदी के व्यक्ताइगे दाय ते भी और विकाति, मोँ इसी को रेना है। व्यूोद कमें वर्धियों को सब्सक्राइब चाएब करें, वर्धियों केरें, वर्ध्मान Companies सब्सक्राइब कराा। र sneaking nadуск सब्सक्राइब के कर वाएध थी। अहम्दाबाद नोट करेंगे ऐसे गुजात के अहम्दाबाद में आगे अगर बढ़े हम लोग फिर यज्यदत्य शर्मा जी ने वर्ष उन्नीस सो अठावन थीक है वर्ष उन्नीस सो अठावन में यज्यदत्य यज्यदत्य शर्मा थीक है यगदत शर्मा ने फिर खुदाई करवाई किसकी खुदाई करवाई इन्होंने आलमगीर पूर एक अस्थल है वहाँ पर ठीक है आलमगीर आलमगीर ठीक है ये लोग क्या होते हैं ये लोग होते हैं पुरा तत्व विभाग के अधिकारी होते हैं वही लोग खुदाई करवा तौर्स पाइब तौर्इश पाइब सिमक प्रदेश यह ने अलमगीरपूर अस्थल परहतक सोइन यहाँ धकत कोई कोई पहुत सही, वर्ष 1974, लिखते चलेंगे, वर्ष 1974 कि अगर बात करें, तो रवेंदर सिंग विष्ट ने, ठीक है, रवेंदर सिंग विष्ट, रवेंदर सिंग विष्ट, ठीक है, रवेंदर सिंग विष्ट, ठीक है, रवेंदर सिंग विष्ट, रवेंदर सिंग विष्ट न बनावली अस्थल था ये भी संधव संविता काहिए को भाग था ठीक है बनावली जो की रंगोई नदी किनारे बसा था उसकी खुदाई करवाया था वर्ष में रविंद सिंग विष्ट ने ठीक है ये सब पुरा तत्व के पुरा तत्व विभाद के अधिकारियों थे हैं औ भाधरमार मे कें के तक हराई की सार कि इसार इसार जिलाश एं में वर्थमार में उल्हका थो ठीक है और इन्हों नहीं ठीक है उन्हों नहीं लेकिन यह 1990 इन्हों नहीं रविंदर सिंग विष्ट नहीं धौला वीरा धौला वीरा अस्थल जो है उसकी भी खुदाई करवाई थी यह मनहर नदी के किनाये था ठीक है मनहर नदी के किनाये था यह वर्तमान में जो है कच्छ जीला है ना कच्छ गुजरात के कच्छ ठीक है गुजरात यह था धौला वीरा को अभी खुदाई इन्हों ने करवा था वर्ष 1990 में रविंदर सिंग विष्ट नहीं आगे बढ़ते हैं यहां तक कोई इश्यू बहुत से इस्चा अनदर एगा अगर हम बात करें वर्ष 1975 से 1975 में जे पी जोशी थे फिक है जे पी जोशी थे एक उन्हों ने जेवी जोशी ने जो मांडा अस्थल एक ड्रीक है मांडा अस्थल जो की चिनाव नदी के किनारे सबस्क्रायब करना ना भूलें चले थीक है बहुत थन्यौत आप लोगों का एक बार नोट करेंगे मिलते हैं कल तब तके नमस्कार थेंक सो में जय हिंद जय भारत नमस्कार क्वे करें खायो प्रृष्क शेंक से अपे